गुड मॉर्निंग आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे शैवालों में प्रजनन REPRODUCTION in ALGAE REPRODUCTION एक नेचुरल प्रोसेस है, जिसमें, जिसके द्वारा जीव अपनी संख्या में वृद्धि करता है। शैवालों में मुख्यतः तीन प्रकार का REPRODUCTION पाया जाता है, कायिक जनन vegetative reproduction asexual reproduction and sexual reproduction यानी कायिक जनन, अलैंगिक जनन एवं लैंगिक जनन। ये तीनों प्रकार के जो REPRODUCTION है, शैवाल किस टाइप के REPRODUCTION को प्रोसीड करेगा या शैवालों में किस प्रक्रिया के द्वारा संतति की संख्या में वृद्धि होगी, ये मुख्यतः दो तीन पॉइंट्स के ऊपर निर्भर करता है, जैसे कि अवेलेबिलिटी ऑफ न्यूट्रिशन, उनको कैसा भोजन मिल रहा है, लाइट की इंटेंसिटी कैसी है और आसपास के एनवायरनमेंट का टेम्परेचर कैसा है। यानी कि ये तीन परिस्थितियाँ हैं। अनुकूल परिस्थितियाँ जब होंगी, फेवरेबल कंडीशंस जब होंगी, ऐसी परिस्थितियों में ALGAE में वेजिटेटिव और एसेक्सुअल REPRODUCTION होता है, लेकिन एडवर्स एनवायरमेंटल कंडीशंस में, अपोजिट या प्रतिकूल परिस्थितियों में ALGAE के मेंबर्स जो हैं वो सेक्सुअल REPRODUCTION के द्वारा रिप्रोड्यूस होते हैं और इन वेजिटेटिव REPRODUCTION, एसेक्सुअल REPRODUCTION जो कि फेवरेबल कंडीशंस में होता है, इनके द्वारा जो प्रोडक्ट बनता है दैट इज़ कॉल्ड जाइगोस्पोर, और जो रिप्रोडक्टिव सेक्सुअल REPRODUCTION के द्वारा जो प्रोडक्ट बनता है ओओस्पोर, ये जो है ये एक ऐसी पेरिनेटिंग स्ट्रक्चर है, चिरकालिक संरचनाएं होती हैं जो अनफेवरेबल कंडीशंस के अंदर ALGAE को जीवित रखने में सहायक होती हैं। तो मुख्यतः तीन प्रकार का REPRODUCTION है, vegetative, asexual and sexual reproduction. आज के अपने लेक्चर में हम पढ़ेंगे कि कौन सी कायिक जनन की ऐसी कौन सी विधियां हैं जिनके द्वारा ALGAE जो है वो रिप्रोड्यूस होती है। Now what is vegetative reproduction, कायिक जनन क्या है? कायिक जनन ये बड़ी ही कॉमन सा मेथड है REPRODUCTION का। प्लांट सेल्स के पादप कोशिकाओं के जीव द्रव्य में किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं आता। प्लांट का कोई पार्ट जब बहुत पुराना हो जाता है या किसी एक्सीडेंटल कॉज की वजह से टूट जाता है तो दोनों भाग अलग होकर नए पादप का निर्माण करते हैं, इसे हम कायिक जनन कहते हैं। मुख्यतः ये शैवालों में अनुकूल परिस्थितियों के अंदर होता है। तो इसमें मेथड्स हैं, इन मेथड्स को हम देखते हैं। Cell division, colony splitting, one by one we will discuss about all these points. Cell division या कोशिका विभाजन क्या है? कोशिका विभाजन या सेल डिवीज़न यूनिसेलुलर ALGAE में जो मातृ कोशिका है वो दो भागों में विभाजित होकर दो नई कोशिकाओं का निर्माण करती है। यह दोनों सेल्स जो हैं एक दूसरे से अलग होकर एक न्यू प्लांट बॉडी का निर्माण करेंगी और दोनों ही अलग तरीके से दो प्लांट्स बना देंगे। इस मेथड को हम द्विविखंडन भी कह सकते हैं। फॉर एग्जाम्पल यूग्लीना, डेस्मिड्स, ये इनके द्वारा इनका विभाजन होता है। सेकेंड टाइप आती है कॉलोनी विभाजन, कॉलोनी स्प्लिटिंग। शैवाल जगत के अंदर कुछ प्लांट्स ऐसे हैं जैसे डिक्टियोस्फेरियम, इसमें जब कॉलोनी अपनी पूरी तरह से ग्रो कर जाती है, अधिकतम क्षमता से भी ज़्यादा प्लांट्स मेंबर्स उसमें बनने लग जाते हैं, तो होता क्या है, तो उसके सेंटर के बीच में एक ग्रूव बन जाता है और ये ग्रूव धीरे धीरे बड़ा हो जाता है और ये मात्र कॉलोनी जो है वो दो डॉटर कॉलोनीज़ के अंदर डिवाइड हो जाती हैं। नेक्स्ट फॉर्म आती है fragmentation. Now what is this खंडन या फ्रेगमेंटेशन? फ्रेगमेंटेशन में जो फिलामेंटस एल्गी है वो उसके तंतु अनेक छोटे छोटे पार्ट्स के अंदर डिवाइड हो जाते हैं और ये हर फ्रेगमेंट जो है वो अपना नया प्लांट बनाता है। For example Ulothrix, Spirogyra etcetera, Ulothrix, Spirogyra, Zygnema etcetera. Next is hormogones के द्वारा, हार्मोगोनिया के द्वारा किस प्रकार से ना, हार्मोगोनिया क्या है, ये हार्मोगोन्स जो हैं ये अधिकांशतः ब्लू ग्रीन एल्गी के अंदर बनते हैं, जैसे ऑसिलेटोरिया, नॉस्टॉक एक्सेट्रा। मैं आपको डायग्राम दिखाती हूँ। ये देखिए, ये हार्मोगोनिया है। हार्मोगोनिया के अंतर्गत क्या होता है, this one, ये ऑसिलेटोरिया का एक तंतु है। इसमें नॉस्टो, ऑसिलेटोरिया और नॉस्टॉक के अंदर क्या होता है, जो तंतु है उसे हम ट्राइकोम बोलते हैं। इसमें हार्मोगोन्स बन जाते हैं। ये प्लांट जो है सेल्स दो या दो से अधिक भागों में कुछ सेल्स मिलकर, जैसे ये है इतना पार्ट जो है, इनके बीच में ये सेपरेशन डिस्क का निर्माण हो जाता है। ये सेपरेशन डिस्क जो है नेक्रीडियल डिस्क कहलाती है। डिटेल में हम साइनोफाइसी के अंदर पढ़ेंगे। तो ये नेक्रीडियल डिस्क जो है एक डेड पार्ट का काम करती है। यहाँ से भोजन की सप्लाई यहाँ नहीं हो रही है, यहाँ से भोजन की सप्लाई इधर नहीं हो रही है। तो क्या होगा, ये पार्ट जो है टूट जाएगा, ये पार्ट दो भागों में, दो या दो से अधिक भागों में ये डिवाइड हो जाएगा। इंटरकैलरी सेल्स जो हैं वो नष्ट हो जाती हैं इन दोनों के बीच की, और इस प्रकार से हार्मोगोन्स नए तंतु का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट फॉर्म आती है एडवेंटिशियस ब्रांचेस। देखिए एडवेंटिशियस ब्रांचेस, एडवेंटिशियस ब्रांचेस या अपस्थानिक ब्रांचेस। अपस्थानिक कई बड़े वाले जो प्लांट, बड़े बड़े थालस होते हैं, उनमें अनेक ऐसी ब्रांचेस अलग से एक्स्ट्रा नई ब्रांचेस बननी शुरू हो जाती हैं, नई शाखाएँ उत्पन्न हो जाती हैं, इन्हें हम अपस्थानिक ब्रांचेस कहते हैं। ये मेन प्लांट बॉडी से सेपरेट होकर नए प्लांट का निर्माण कर देती हैं। देखिए इस प्रकार से। नेक्स्ट फॉर्म आती है ट्यूबर्स के द्वारा। ये देखिए प्लांट के अंदर एग्रीगेशंस हो जाता है सेल्स का, इकट्ठे होते हैं ट्यूबर्स लाइक इस तरह से फूड स्टोरेज करके ये बल्ब लाइक थोड़ा जो पार्ट जो है वो फूल जाता है, ट्यूबर्स बन जाते हैं। ये ट्यूबर्स जो हैं वो नए प्लांट बॉडी का इनसे फिर निकलने लग जाते हैं और उन ट्यूबर्स के द्वारा मूल नए प्लांट बॉडी का निर्माण हो जाता है। यानी कि कारा के मूलाभासों पर, जैसे फॉर एग्जांपल कारा, कारा के अंदर क्या होता है, जो राइजॉइड्स हैं, राइजॉइड्स पे ये स्टार्ची ट्यूबर्स पाए जाते हैं, इनमें स्टार्च होती है, स्टार्ची ट्यूबर्स पाए जाते हैं, ये सेपरेट होकर नए प्लांट का निर्माण करते हैं। नेक्स्ट आता है इसमें बडिंग के द्वारा। बडिंग ये देखिए, ये नई बड का निर्माण हो जाता है। ये बड जो है वो धीरे धीरे सेपरेट हो जाएगी मेन प्लांट बॉडी से, मेन प्लांट बॉडी से सेपरेट होकर ये फिर नई नए प्लांट बॉडी का, मेन प्लांट बॉडी से सेपरेट होकर ये बड जो है वो नई प्लांट का, नई प्लांट बॉडी का निर्माण करती है। और इस प्रकार से ये फॉर एग्जांपल, इसका एग्जांपल आता है प्रोटोसाइफन। तो ये सारी टाइप्स आती हैं वेजिटेटिव REPRODUCTION के अंदर। Thank you.